अठमी क्लास दे गनित विशे नाड सबंदित सेशन विच सारे आंदा स्वागत है ते वद्यार्थियों आज दा साड़ाई सेशन है चैप्टर नंबर 13 जिसना नाम है डिरेक्ट प्रपोशन और इंडिरेक्ट प्रपोशन मीन्स सिद्धा अनुपाद ते उल्ट अनुपाद इस बारे विच्छों आसी रिवीजन करांगे ते वद्यार्थियों आल्रेडी चैप्टर ऐसी कर चुके हैं सब तो पहला ऐसी चाना कि सिद्धा अनुपाद की होंदा है ते साठी जड़ी एक्साइज है अजदी 13.1 ओ भी सिद्धे अनुपाद नाल ही रिलेटिड है तो सिद्धे अनुपाद विच की होंदा है जेकर तो अडेकोल दो राशियां हान है ए दो राशियां आपस विच सिद्धे अनुपाद व गया है वाई दे इट मींज जो रोद उसी प्रोपोर्शनल्टी साइन हटाऊंगे ता इत्थे एक्स वटा वाई दी रेशो जड़ी है वो हमेशा कॉंस्टेंट आंती है ठीक है तो वद्यारतियों असी एक राशी एक्स वन लेने या ते दूसरी वाई वाई मन लेने जड़ों बच्चो इना राशियां दे वेच चेंजीस किती है जानी के जग खटाया जब दाया ते वद्यारतियों उत्ते मन लो एक्स टू जड़ी है एक्स वन तो एक्स टू बढगी ते वाई वन तो वाई टू बढगी तब द्यारतियों इना दा नुपात भी जड़ा है वो सेम रहूगा ठीक है तो एदा मतलब डिरेक्ट प्रोपोशन वेच असी एक्वेशन स्वाल हाल करन लगे कील गामा गे एक्स वन बढटा वाई वन बढबर एक्स टू बढटा वाई टू ठीक है इस रिलेशन वो सारे बच्चाने नोट कर लेना है सिद्धे नुपात व पार्किंग फीस इस तरह है कि चार केंटे तक साथ रुपे लगनगे अट केंटे तक सौर पे लगनगे बारा केंटे तक 140 पे लगनगे चौवी केंटे तक 180 पे लगनगे ते वदियार्थियों असी दसना है कि कार पार्किंग फीस पार्किंग दे सिद्धे अनुपात है जा नहीं है तो इसनों किस तरह करांगे देखो एक राशी पहली चार है जानिके एकस वान होगी ठीक है बटा इदे विच वाई वन जड़ा है ओ साथ हो जएगा जो तो तुसी है नों सौल करूंगे यह आएगा एक वटा पंदरा एसे तरह वद्यार्थियों अगली राश फीस है गी है 140 रुपे तो अब द्यार्थियों इदी कटिंग करनते 3 वटा 25 प्रापत होएगा तो इदी चौवी केंटेली 180 रुपे ठीक है और पार्किंग फीस है तो ए आ रहा दो बटा 15 तो वद्यार्थियों जे कर तुसी त्यार ना देखो ता ए दे विच जड़ी रे पार्किंग रेट जेड़े ने ओ पार्किंग समय दे सिद्ध अनुपाद वेच नई हान ठीक है उस्तो बाद वद्यार्थियों सैकेंड सामें के पेंट एक पेंट दे मूल मिश्रन दे अठ पागां वेच लाल रंग दा पदार्थ एक पाग मिला के मिश्रन त्यार कीता ज है हेट लिखी सारनी वेच मूल मिश्रन दे ओ पाग पता करो जे ना नू मिलाए जान दी जरूरत है तो वद्यार्थियों लाल रंग दे पदार्थ दा पाग ए उपर देड़े है देते हुए ने टेबल दे वेच ठीक है वन पार्ट फोर्थ पार्ट सैवन्थ पार्ट त् मिश्रन इते मूल मिश्रन आना मूल मिश्रन दे पाग ओ किन्ने आरेने सो वद्यार्थियों इसनों सॉल्व करना लिए असी की करांगे एक्स वान ओवर वाई वन इकल टू वाई एक्स टू ओवर वाई टू ए साधा फार्मूला होना चाहिदा है ठीक है तो इसनों एक वाट आठ बराबर अगला च्छो एक्स टू दा मूल मिश्रन चाहर पारदने है जैच चाहर हैगा ते एत्स इते कड़ना हैगा Y2 दा मोल इत्थों किन्ह आएगा Y2 बराबर इन्हों क्रिस्क्रॉस कर देना इन्हों इद्धर लेजो इन्हों इद्धर लेजो तब Y-2 दी वैल्यू इत्थों चॉका किन्ह हो गया 2 ठीक है Y2 दी वैल्यू इत्थे 2 आगी तो इत्थे 8 लिखतांगे 32 ठीक है 32 पहले देवे चाज़ेगा इसे तरह बच्चो second ए फर्स्ट फिलप पे दी होगी second फिल करने की करांगे एक वटा अठ अगे नहीं रैंड दो ते उस तो बाद अगले बेच X2 दी वैल्यू 7 पूट कर दो तब वद्यार्थियो Y2 कटना हेगा तब Y2 होन किनना आएगा 87 चुपिन जाए ठीक है दूसरे लिए आंसर किनना आएगा चुपिन जाए थे अगला विच्चो third फिलप जड़ी हो किता करांगे 188 बराबर 12 बटा Y2 ठीक है Y2 जड़ा इतनों कर दोंगे क्रिस क्रॉस कर रंतों बाद तो बारा अठाव जो किनने होगा श्यान में ठीक है तो एदे वेच Y2 दी वैल्यू किनना आजेगी 96 ठीक है एसे तरह वद्यार्थियो तुसी लास्ट वाला कर देना एत वाड़े कोड एक सो साथ प्रापत होएगा मतलब के तुसी की करना है तुसी एक कोड़ा आठ बराबर बी बटा वाई टू तो इतो वाई टू दा मोल जड़ा है वो किनना आजेए ना आठ गुणा बी बराबर एक सो एक सो साथ ठीक है एक सो साथ ठीक है अधी वैल्यू जड़िया आजएगी को मैं थर्ड साम दे विच किया है थर्ड साम च है कि प्राशन दो दे विच जेका लाल रांग दे पदार्थ दा एक पाग दे लिप यत्तर अमल मूल मिश्रन जानिके जड़ा बेस हैगा 75 अमल बेस जड़ा है पिग ही दा है तो वद्यार्थियों इत्तर अनों टेबल बनाना पोगा इनों सॉल्व करना लई असी पहला टेबल ड्रॉ कर लने या वो टेबल दे विच तुसी की की लिखना है देखो सब तो पहला इत्तर लिख लूँगे के लाल रांग रांग दे पदार्थ मैं उपर लिख पदार्थ दा पाग ठीक है तो यह उपर लिख देता थल्ले की आजाना बच्चो मिश्रन दी मात्रा जानी के क्वांटिटी ओफ बेस ठीक है ओ बच्चो देती है तो अनों एमेल देविच के देविच देती है एमेल देविच तो जेकार वान है ता ए 75 एमेल जड़ा है र वदियार्थियो ए एक्स होवे ता थारांसो एमेल तो वदियार्थियो ए साथे को टेबल बन गया है इस टेबल दे विच किया है कि जेकर लाल रंग दे पदार्थ दा पाग एक है तो मूल मिश्रन दी मात्रा जड़ी है क्वांटिटी ओबेस ओ 75 एमेल होईगी अगर एक् स्कंद्रा मूल मिश्र थेगा is बेस रिड़ा थारांसो एमेल है तो वदियार्थियो लाल रंग दा पाग दा पाग पता करना तो सीकिद करांगे एक्स ओन ओवर वाइवन एक्कल टू ओड़ी ड़ी वाईट्वा ड़ाई ड़ीत तो इन्हुं सॉल कराना लगे सीकिक करां तब वदियार्थियों यह था उनों चौवी प्रापत होवेगा तो इतने आंसर आजेगा चौवी अगला वदियार्थियों नेक्स्ट कोशन बहुत इंपोर्टन है यह कोशन की है कि किसे साफ्ट ड्रिंक फैक्टरी वेच एक मशीन था अट सो चाली भूतला ठीक है अट सो पांच गैंटे वेच किन्यां बोतला परेगी तो वदियार्थियों दिखो अट सो चाली भूतला शे कैंटे ठीक है किन्यां बोतला पांच गैंटे वेच ओ परोगी यह तुसी फाइंड आउट करना है ठीक है तो एदे लिए आसी किया टेबल बनावागे ऑव्यस आई थे जिकर तुसी कोश्चन हो ते आना पड़ो समा कट गया ते बोतला भी कट जानिया ठीक है तो इथे तुसी समा लिख लो कैंटे वेच और इथे बोतला दी सांख्या ठीक है नंबर ओफ बोटल से डिया ने वो इथे ले दिया इफ सिक्स आर्स रिक्वाइड दे वेच एट पॉट्टी बोटल से डिया ने फिल हो रिया ने साफ्टरिंग दिया ते इदे वेच बचो पांच कैंटे आ दे वेच जानिके पांच कैंटे या बोतला जडिया ओपर यह जान गया इन वह सी वाइटू मालने ने फार्मुला साटे गोड एक्स वान ओवर वाईवन इकुल टू एक्स टू ओवर वाई टू ठीक है तो ए फार्मुला जड़ा लगेगा तो इथो उन वाई दा मोल कि दा गड़ांगे क्रिस क्रॉस करके इथर आट सो चाली दी पांज ना गुणा हो जूगी तो वाई दा मोल आजएगा आट सो चाली गुणा पांच बटा छे ठीक है तो जदो दूसी अनू सौल करूंगे ता अब द्यार्थियो इत्थो ता अनू सत सो जड़ाया उपरापत होएगा 700 बॉटल सिर्ण याने ओ पा जड़ी है एक बैक्टीरिया जहां जिवानू दे फोटोग्राफ नू चित्तर विच बच्छे द्रसाया गया इदा तो उनूना फिगर देती होई है मैं चलो फिगर होना जिवानू दी फिगर है इससरा सारा साटी को स्पेस का टोन करके मैं बनाई नी है तो नो पांच दिखाया गया है ठीक है तो है चित्तर जड़ाया मनलो इदना है गया है दे विच ते वद्यारतियो इस बैक्टीरिया दी असल लंबाई की है जेकर फोटोग्राफ नू सिरफ बी हजार गुणा वड़ा कीता जावे ता उस दी वदाएगी लंबाई की होएगी ठीक है तो एक्चुल लेंथ ऑफ दी बैक्टीरिया फाइंड आउट करनी है ते फिर असी करना है कि जे फोटोग्राफ नू सिर्फ ट्वंटी थाउसेंड टाइम्स इंक्रीज कर दिये ता फिर ओध लार्ज लेंथ जड़िया हो किन्नी होएगी ठीक है तो इनू करन लिए असी की करा ते अगर एक वधियार्थियो सारनी दे अकॉर्डिंगली इत्थे की है वान आ जुगा ते इत्थे की आ जुगा एक्स ठीक है जाने कि इत्थे वाई लिख लो वाई आजेगा होन वधियार्थियो इनू सॉल्ट किता करना है पजा हजार बटा पांच सेंटीमिटर बराब पर एक बटा वाई सेंटीमिटर ठीक है तो वाई दा मोल किता निकलेया देखो यह आजूगा दास हजार ठीक है दास हजार मतलब वाई दा मोल जड़ा है ओ किना होजेगा मतलब इत्थे दास हजार आया वाई दा मोल किना होगा वाई क्रिस क्रॉस कर देना है वाई कल टू 1 by 10,000 यानि के 10 दी पावर माइनस 4 ये दा अंसर आऊगा ठीक है इनने सेंटीमिटर हुन हैगा जेकर बैक्टीरिया दी लंबाई 20,000 ठीक है 20,000 बदा आती जावे मतलब के इत्थे तुसी 20,000 कर दो ठीक है 20,000 कर दो ता फिर 20,000 गुणा फोटोग्राफ नो इनलार्ज कर देता गया ते फिर उन्दी लंद से जड़ी है और फाइंड आउट करनी है हून वाई दा मोल किनना हुगा ठीक है इस सेकिंड की इस आगया सेकिंड की इस ते बेच किया है के 50,000 ठीक है x1 over y1 equal to x2 over y2 ठीक है तो आज जीरो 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 तेन चार जीरो आज़ी है आपस चकाट गई है यह फाइव जड़ा है यह बानते जाओगा उपर फाइव नाल ता अब दियार थियो y will be equal to के दे इक कोल आज़ूगा दो दे ठीक है तो y दा मोले थे किनना 2 आज़ेगा means 2 cm यह दा अंसर हो वेगा ठीक है अगला जीरो कोशन है यह है एक जहाज दे माडल वेच उस दा मस्तूल मस्तूल मतलब हुंदा है बच्चो मस्त 9 cm उच्चा है ठीक है जहाज दे वेच मस्तूल किता हुंदा है जहाज दा माडल बनाया हुदे मस्तूल जड़ा है गा उस दे माडल दी लंबाई किननी होईगी यह सी फाइंड आउट करना है तो वद्यारती हो एदे लिए असी किया अगेन इस तरह टेबल ड्रॉ करागी ते टेबल ड्रॉ करन तो बाद वच्चो उन्हों सी फिर गिया सॉल्व कर लेना अकॉर्डिंग टू दी सिच्चवेशन तो इथे की जहाज दा मस्तूल जड़ा है उदी असल उचाई जड़ी है असल उचाई ठीक है जहाज दे मस्तूल दी असल उचाई किनी है बारा मीटर ठीक है ते नमूने वेच जानी के जो फोटो दे वेच दिखाई गई है ठीक है माडल दे वेच जानी के मौडल च उचाई किनी है माडल वेच उचाई ठीक है बारा मीटर है ठीक है जहाज दे लंबाई जड़ी जड़ी हगिंहे ठाई मीटर है थे माडल दे लंबाई जड़ी होगी होगी ठीक है, यह असी find out करना है, ठीक है, यह सब्ड़ा question है, कि length of the ship जेएगा 28 meter है, then how long is the model ship, ठीक है, तो इनुँ बिच्चो किस तरह करूँगे देखो, 12 x1 over y1 equal to x2 over y2, ठीक है, तो इथो x दे लिए इनुँ solve कर लेना सी, तब दियारतियो, ए आजेगा, देखो, a meter है, ठीक है, यह भी meter है, तो a centimeter है, तो इसाड़ा answer भी centimeter चाएगा, यह तिया रखना बना, क्योंकि meter ना meter कर जाना, centimeter यह थे बचेगा, तो इसाड़ा गुणा x, बराबर, ठाई गुणा 9, जाब बैटर हैगा, तुसी एनु 104 multiply कर दो, तो इनु भी centimeter च बदल लो, इनु भी centimeter च बदल लो, तब द्यारतियों, सो और सो भी फे कट जाने है, यह तो आड़ेते हैं, ठीक है, तो सिद्धा मैं direct answer लिख रहे हैं, ठाई गुणा 9, बटा 12, ठीक है, जो तो दुसी एनु solve करूंगे ता यह बच्चे बढ़ेगा, एककी, ठीक है, तो answer आजेगा ता इककी, तो जड़े, ज खांड़े दाने दुसी देखें, उने इदा छोटे-छोटे होंदे है, ठीक है, क्रिस्टल टाइब दे, तो उनों क्रिस्टल कैदन दे है, ते वद्यारतियों, दो किलो खांड़ा जीकर, ता फिर वद्यारतियों, क्रिस्टल, नौ गुणा 10 दीपावर शेयान, तो जेकर यही पांच किलो हो जाना, ठीक है, किलो हो जाना, पांच किलो मातरा हो जाना, फिर क्रिस्टल किनने होंगे, तो जे एक पॉइंट दो केजी है, फिर क्रिस्टल किनने होंगे, ठीक है, तो इथे उसी की लिखांगे, खांड़ दी मातरा, ठीक है, खांड़ दी मातरा, और इ नो गुणा दाह दी पावर 6 जेकर यही 5 kg हो जाए ता फेर असी एदी वैल्यू कड़नी है इतनी बच्चो जे 1.2 kg हो जाए ता फेर भी असी वैल्यू जड़नी है ठीक है तो पहला case जेड़ा first case हा case 1 ठीक है पहला case देवेच की है असी की लिखांगे 5 बटा y ठीक है equal to 2 बटा 9 गुणा 10 दी पावर 6 ठीक है तो सिद्धा अनुपात जेड़ा लगूगा x1 उपाउन y1 equal to y1 x2 उपाउन y2 ठीक है तो यह आगया 2y equal to 5 इंटो 9 इंटो टैरेस 2 पावर 6 ठीक है तो यह आजेगा 22.5 पाउन दी पावर 6 ठीक है इनने crystal हो जाणगे जो के बाद गयने ठीक है ते वद्यार्थियो उस्तो बार जेकर इही second case दे लिए ओ तुसी बच्चो आप भी कार सागदे ओदे वेच कि यह जाना 2 बटा 9 गुना 10 दी पावर 6 बराबर 1.2 बटा किना रेना y इत्थे इत्थे मोल कटना गे तब इत्थे वेच की होगा इनो इत्थे ना काट दे हो 0.6 आगया इत्थे बच्चो नौशीक किन्हें होगा चरिंजा तो एदा मिला यह जाना y दा मोल जेडा है पांच पाउंट चार गुना 10 दी पावर 6 आज़ूगा ठीक है जो के वैल्यू ड़ि तब फिर खांड दे क्रिस्टलान गेंटी भी उत्थे काट गई दे आर्थिव अगला आठमा कोशन हैगा एक ही रश्मी दे कोड एक सडक दा नक्षा है जिस दे पैमानने विच एक सैंटी मिटर दी दूरी ठारा किलो मिटर दरसों दी है ते ओ सडक दे ते अपनी गड़ी तो बहत्तर किलो मिटर दी दूरी तै कर दी है उस दे द्वारा तै कि ती गई दूरी नक्षे विच की होगी ठीक है पैमानना देखो पैमानना है विचो एक सैंटी मिटर दा जो के ठारा किलो मिटर दरसों दा है ठीक है ते दूसरे पास से जड़े या की लिख्या होया कि जेकर वो 72 किलोमेटर ड्राइव कर दी भी आता है, फिर वाट पूदी दे डिस्टेंस कवर्ड इन दी मैप, ठीक है, मैप दे विचो किन्नी डिस्टेंस देडिया दरसा होगी, तब अधियार्थियों इत्थे किया, सब तो पहला इसी एक सेंटी मिटर, एक सेंटी मिटर दे ठीक है, ठीक है, तब उस तो बाद उन दूरी जडिया हो किन्नी तया किती 72 किलोमेटर, थे जाक्षे दे किन्नी दरसा होगी, ओ सेंटी मिटर अधिवीच कर लेनी है, नो एक समाल लेना, ठीक है, तो ए ओ गया, कि दरसाईगी दूरी और बटा जडिया एक या जडिया है, तैग इती गी दूरी चड़ी के मतलो एक पैमाने वेच एक सेंटीमीटर दी दूरी नो ठारां किलोमीटर दर्सा आ रही है ठीक है तो असी फिर रेशो के दाल हमाँगे x1 over y1 equal to इनू centimeter लिख लो इनू kilometer ही रेंड दो कोई दिक्कत नहीं है कि जड़ा answer है साड़ा हो भी centimeter देवेच ही आजेगा ठीक है तो kilometer ना kilometer कट जाएना centimeter ना centimeter कट देओ तो एक एदे बराबर आजुगा बच्चो 72 अपर चल जाएना 12 थल्ले आगया इनू होन बद्यार्थियों तो उसी खूद कार सकते हैं एदे वेच की करना देखो पांच मीटर ये वी इसे तरह ही करना है एदे वेच की करना तो उसी 5.60 डिवाइड बाई 3.20 ठीक है कोश्चन की हैगा कि 5.60 60 cm दे खड में खंबे दे परशामे दी लंबाई 3.20 cm है उस समय पता करो जोनों 10.50 cm एक उच्चे होर खंबे दे परशामे दी लंबाई ठीक है वो उसी पता करनी है इनूं डारेक्ट अनुपाद दे वेच ले लेना है ठीक है तो जोनों तुसी solve करूँगे एदा यह बच्चो 6 जड़ी है 6 इते मीटर आंसर एदा आएगा ठीक है इस इतना वदियार्थियो नाल ही अगले वेच तुसी 5.60 अगले वेच उना ने किया है परशामे दी लंबाई 5 मीटर दे देती है तो आ एक्वेशन ड़ी है सेम ही लाणी है 5.60 डिवाइड बाई 3.20 इक्वल टू इते केरे ना y बाई 5 ठीक है तो एदे वेच वाई दा मोले चड़े तुसी कड़ूंगे तो दियार्थियो यह आ जोगा 8 मीटर पिजटर सैंटीमीटर ठीक है इमें तो आडेली चाड़ रहे हैंगा य तुसी करना हैगा लास्ट स्वाड़ है बच्चो य भी इसे तरह ही है य दे विच मैं टेबल बना देना 14 एक्स तरह इते बच्चो य आएगा 25 बाई 60 यानि के 5 बाई 12 ठीक है और 5 ठीक है य दा मतलब की हैगा इस कोश्चन की है कि माल दा लद्या होया एक ट्राक पच्ची मेंट विच 14 किलो मिटर चालदा है पच्ची मेंट नो तुसी कैंटे आ विच बदल लेना तो जे चाल उही रहे तो पांच कैंटे विच ओ किन्नी दूरी ताय करूगा तो ये थे पांच कैंटे आ जानगे ठीक है तो सिद्धे अनुपाद वेची है तो ये 4 बटा किता लिखूंगे 14 बटा 5 बटा 12 बराबर X बटा तो ये 12 उपर चल जाने ने 14 बटा 5 बटा 5 बटा 5 बटा 5 5 ना 5 गड़ देना 14 दी 12 ना गुणा करूँगे तो जो ये आजेगा 108 ठीक है तो पांच गेंटे विच 108 किलोमेटर दूरी तै करूगा तो ये वद्यार्थियों तो आड़े स्वाल सिए ठीक है ऐसी कार चुके आ अल्रेडी ते इना नुहुन तुसी रिवाई से दुबारा कर लेना ओके वज़े थैंक यू